नमस्कार, मैं हूँ सृष्टि। द वायर बुलेटिन में एक बार फिर आप सबका स्वागत है। केरल में जो बाढ़ का कहर रहा वो लगातार हम आपको बुलेटिन में रिपोर्ट करते रहे, लेकिन अब नागालैंड और उत्तर प्रदेश में भी बाढ़ का कहर जारी है। बारिश व बाढ़ से 10 राज्यों में, 10 स्टेट्स में 1400 से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। होम मिनिस्टर के होम मिनिस्ट्री के आंकड़ों के अनुसार अगर हम देखें तो केरल में चार सौ अट्ठासी लोग, उत्तर प्रदेश में दो सौ चौवन लोग, असम में 50 और नागालैंड में 11 लोगों की मौत हो चुकी है। और साथ ही में बाढ़ से हुए नुकसान की भरपाई के लिए नागालैंड को इस समय 800 करोड़ रुपए की ज़रूरत है। राज्य की कुल आबादी में से 13 फीसदी जो आबादी है वो प्रभावित हुई है। इसके चलते 532 गांव के लगभग अड़तालीस हज़ार से भी ज़्यादा लोग प्रभावित हुए हैं। एनईआरसी की रिपोर्ट के मुताबिक जो केरल में जो बाढ़ थी, बारिश थी, उसकी वजह से जैसा कि चार सौ अट्ठासी लोगों की मौत की खबरें हैं, राज्य के 14 ज़िलों में करीब चौवन लाख लोग प्रभावित हुए थे केरल में। और एनईआरसी के मुताबिक उत्तर प्रदेश में दो सौ चौवन, पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल में 210, कर्नाटक में 170, महाराष्ट्र में एक सौ उनतालीस, गुजरात में बावन, असम में 50, उत्तराखंड में सैंतीस, ओडिशा में उनतीस और नागालैंड में 11 लोगों की मौत हो चुकी है। और साथ ही में इन राज्यों में इस दौरान तिरालीस लोगों के लापता होने की भी खबरें हैं। उत्तर प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में बारिश और बाढ़ का सिलसिला जो है वो जारी है और कुछ घटनाओं में लगभग हादसों में दस लोगों की मौत की भी खबरें लगातार आई हैं। गंगा, घाघरा और शारदा जैसी नदियों में उफान है। मौसम विभाग ने जो उत्तर भारत में जो मैदानी इलाके हैं उसमें तीन दिन तक साउथ वेस्ट मानसून की सक्रियता को देखते हुए यूपी, एमपी, उत्तराखंड के कुछ इलाकों में मूसलाधार बारिश की चेतावनी भी दी है। बुलेटिन की अगली खबर की अगर हम और चलें तो ministry of information and broadcasting ने कहा है कि वह media अब दलित शब्द के प्रयोग से बचे। इसके बजाय उन्होंने जो एक संवैधानिक शब्द है, कॉन्स्टिट्यूशनल शब्द है, शेड्यूल कास्ट, अनुसूचित जाति, इसका इस्तेमाल करने की सलाह दी है। मोदी सरकार का ये जो आदेश है ये बॉम्बे हाई कोर्ट के उस निर्देश से जुड़ा हुआ है जिसमें उसने कहा था कि सरकार media में भी इस शब्द के जो यूज़ है, इस्तेमाल है, उसके मुद्दे पर विचार करे। उधर जो दलित संगठन है उन्होंने इस आदेश का विरोध किया है। उनका कहना है कि दलित शब्द का अपना खुद का राजनीतिक महत्व है, यह शब्द उनकी पहचान से जुड़ा हुआ है। राजनीतिक नेताओं और कार्यकर्ताओं का भी मानना है कि शब्द पर प्रतिबंध लगा देने से, बैन लगा देने से जो दलित समाज के प्रति जो भेदभाव है, उस समुदाय की जो स्थिति है, वो खत्म नहीं हो जाती। अगर हम इस मुद्दे पर इंडियन एक्सप्रेस के मुताबिक देखें तो केंद्रीय सामाजिक न्याय राज्य मंत्री रामदास अठावले का भी यही कहना है कि दलित शब्द समाज की प्रतिष्ठा से जुड़ा है। यूजीसी के पूर्व अध्यक्ष प्रोफेसर सुखदेव थोराट ने भी इसी तरह की बात कही। उन्होंने कहा है कि मराठी में जो दलित शब्द का मतलब होता है वो होता है उत्पीड़ित और बहिष्कृत, यानी कि एक्सक्लूडेड।
और साथ ही में उन्होंने ये भी कहा कि शुरुआत में इस शब्द का जो इस्तेमाल था वो वर्ग और जाति दोनों के लिए होता था और दलित शब्द जो है वो अपमानजनक कहीं से भी नहीं है। उन्होंने ये भी कहा कि यह शब्द साठ और सत्तर के दशक में यानी कि सिक्सटीज़ और सेवेंटीज़ में दलित साहित्य और दलित पैंथर के चलते चलन में आया था। बुलेटिन की अगली खबर की अगर हम और चलें तो डॉलर के मुताबिक रुपया पहली बार इकहत्तर दशमलव चार पाँच के न्यूनतम स्तर पर, इससे पहले इकहत्तर दशमलव तीन सात के स्तर पर था आज सुबह तक, और इसकी प्रमुख वजह जो है वो डॉलर की मांग का बढ़ना बताई जा रही है। इससे पहले बीते शुक्रवार को शुरुआती कारोबार में इकहत्तर रुपये के न्यूनतम स्तर पर भी ये पहुंच चुका था। हालांकि इसके बाद भी रुपया संभल नहीं सका है और उसमें लगातार जो है वो गिरावट जारी है। बुलेटिन की अगली खबर की अगर हम और चलें तो union minister of state for civil aviation Jayant Sinha ने दावा किया है कि इस समय जो हवाई यात्रा का किराया है, हवाई टिकटों का जो किराया है वो ऑटो रिक्शा से कम है। उन्होंने दावा किया है कि हवाई जहाज से यात्रा करने वालों की संख्या में 2013 के मुताबिक 2018 में ये दुगनी हो गई है ये संख्या। और एएनआई की खबर के मुताबिक जब गोरखपुर हवाई अड्डे के घरेलू टर्मिनल इमारत के उद्घाटन कर रहे थे तो उन्होंने कहा कि आज हवाई किराया ऑटो रिक्शा की तुलना में कम है। कैसे? इसका जवाब उन्होंने दिया कि जब दो लोग ऑटो रिक्शा लेते हैं तो उन्हें दस रुपये किराया देना पड़ता है, यानी कि उनसे पाँच रुपये प्रति किलोमीटर पैसा लिया जाता है। लेकिन जब आप प्लेन से जाते हैं तो आपको चार रुपये प्रति किलोमीटर देना पड़ता है। तो इस हिसाब से उन्होंने ये, ये बयान दिया है। अब बात करें दुनिया की तो आज हम बात करेंगे ब्राज़ील की कि किस तरह से जलकर खाक हो गया है ब्राज़ील का 200 साल पुराना म्यूज़ियम। ब्राज़ील के राष्ट्रीय म्यूज़ियम में आग लगने से बहुत पुराना इतिहास जो है वो जलकर खाक हो गया है। ये एक सांस्कृतिक त्रासदी है, कल्चरल ट्रेजेडी है और 200 साल पुराने इस म्यूज़ियम में मानव विज्ञान से जुड़ी बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें रखी थी और जो आग में जलकर जो काफ़ी ख़राब हो गई हैं। म्यूज़ियम में ये जो आग है वो रविवार शाम को लगी जब वो बंद था और सुबह सोमवार सुबह तक उसमें नियंत्रण पाने की कोशिश चलती रही। बहरहाल रियो डी जेनेरियो शहर में इसकी वजह से पूरा धुआं काफ़ी हो गया है, धुआं धुआं फैल गया है, लेकिन इसके चलते ही कई सालों की मेहनत जो एकत्रित की एकत्रित की गई थी, जुटाई गई थी, उसमें काफ़ी चीज़ें जलकर खाक हो गई। और साथ ही में लोग जो हैं वो वहाँ पे कुछ चीज़ों को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, पर बहुत ज़्यादा नुकसान ऑलरेडी हो चुका है। जो म्यूज़ियम में सामान मौजूद था उसमें करीब बीस हज़ार चीज़ें ब्राज़ील और अन्य देशों के इतिहास से जुड़ी हुई थी। ब्राज़ील के शाही परिवार से जुड़ा हुआ बहुत सारा सामान वहाँ रखा था और इस म्यूज़ियम में ग्रीको रोमन संस्कृति से जुड़ी बहुत सारी चीज़ें थीं, डायनासोर्स की हड्डियाँ और एक महिला का बारह हज़ार साल पुराना जो कंकाल था वो भी वहाँ रखा था। म्यूज़ियम के निदेशक ने इसे कल्चरल ट्रेजेडी, सांस्कृतिक त्रासदी बताया है। ब्राज़ील के राष्ट्रपति ने भी कहा है कि इस आग के कारण 200 साल का जो काम था, जो रिसर्च था, मेहनत थी, जो चीज़ें इतिहास की जोड़ जुटा के रखी थी, ज्ञान था, वो सब कुछ बर्बाद हो गया है। आग के कारणों का अभी तक पता नहीं चल पाया है। तो ये थी आज बुलेटिन की कुछ प्रमुख खबरें। इन खबरों को जाके आप द वायर की वेबसाइट्स पर भी पढ़ सकते हैं। इसी के साथ मैं सृष्टि, द वायर बुलेटिन में आज इतना ही।